दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमें बजाज फिनसर्व की तरफ से 4 लाख रुपए तक का personal loan का लिमिट मिला है। तो दोस्तों आप भी कैसे बजाज फिनसर्व के साथ personal loan ले सकते हो, आज के इस वीडियो में इसका कंप्लीट प्रोसेस हम आपको करके दिखाएंगे। इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। उससे पहले हम इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल जान लेते हैं। देखिए, बजाज फिनसर्व आपको ऑफर करता है 40 लाख रुपए तक का personal loan, जो कि डिपेंड करता है आपके सिबिल स्कोर और आपके जो प्रीवियस फाइनेंशियल हिस्ट्री है उसके ऊपर। इस लोन के अंदर आपको तीन यूनिक वेरिएंट्स देखने को मिल जाते हैं। सबसे पहला hybrid loan, flexi term loan और तीसरा टर्म लोन। तीनों ही किस तरीके के लोन है आपको आगे हम वीडियो में बताएंगे। यहाँ पर लोन का ईएमआई यानी रीपेमेंट करने के लिए आपको छियानवे महीनों तक का मैक्सिमम टाइम दिया जा सकता है। बात करें इंटरेस्ट रेट के बारे में तो यहाँ पर आपको 11% से लेके 35% तक का इंटरेस्ट रेट आपको लगाया जाएगा। अब ये जो इंटरेस्ट रेट है ये डिपेंड करता है आपके लोन के अमाउंट के ऊपर या फिर आपके सिबिल स्कोर के ऊपर। यहाँ पर सबसे बेनिफिशियल पार्ट क्या है कि यहाँ पर बजाज खुद कहता है कि आपको लोन पाँच मिनट के अंदर अप्रूव हो जाता है और किसी भी तरीके का इनकम प्रूफ भी आपको यहाँ पर अपलोड नहीं करना होगा। अभी हम बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में कि कौन कौन से लोग इस लोन को ले सकते हैं। सबसे पहले आपका उम्र 21 साल से लेकर 80 वर्ष के बीच में होना चाहिए एंड आपका जो सिबिल स्कोर है वो मिनिमम 685 होना चाहिए या फिर इससे ऊपर होना चाहिए एंड आपका जो मंथली इनकम है वो मिनिमम 25,000 होना चाहिए। अब ये तो हो गया Bajaj Finserv personal loan के बारे में कंप्लीट डिटेल। अब चलिए इस लोन को कैसे अप्लाई करना है इसका पूरा प्रोसेस जान लेते हैं। बजाज फिनसर्व के साथ online loan apply करने के लिए आपको सबसे पहले हमारे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में online loan apply करने का लिंक मिलेगा। उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्टली यहाँ पर आ जाएंगे। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 40 लाख रुपए तक का लोन आप यहाँ से ले सकते हैं एंड आपका जो लोन है वो पाँच मिनट के अंदर इंस्टेंट अप्रूव हो जाता है। तो आपको लोन अप्लाई करने के लिए यहाँ पर अप्लाई now का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। अभी यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर फिल करना है एंड then आपको गेट ओटीपी पे क्लिक करना है। यहाँ पर मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, पहले कभी भी आपने अगर बजाज से लोन लिया है या फिर बजाज ईएमआई कार्ड बनवाया है then definitely आपका यहाँ पर लोन अप्रूव होगा। तो आपको उस केस में यहाँ पर उसी वाले मोबाइल नंबर से लॉगिन करना है जिससे आपने ईएमआई कार्ड रजिस्टर करवाया होगा। अभी यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया गया है, ओटीपी यहाँ पर फिल करेंगे, then आप सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे। अब नेक्स्ट पेज में यहाँ पर आपको कुछ पर्सनल डिटेल डालने हैं। तो सबसे पहले आप अपना first name and last name यहाँ पर फिल करेंगे। फिर यहाँ पर आप अपना कंप्लीट पैन कार्ड का नंबर फिल करेंगे। उसके नीचे यहाँ पर कंप्लीट अपना डेट ऑफ बर्थ यानी जन्म तिथि फिल करेंगे पैन कार्ड के हिसाब से। एंड नीचे आपको अपने एरिया का पिन कोड यहाँ पर फिल कर देना है। Then नीचे आपको अपना सिटी यहाँ पर फिल करना होगा। उसके बाद नीचे यहाँ पर आपसे प्रोफेशनल डिटेल पूछा जाता है। अगर आप जॉब करते हैं then salaried select करेंगे। अगर आप कोई बिजनेस करते हैं या फिर कोई और काम करते हैं तो सेल्फ एम्प्लॉयड यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आप सैलरीड सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर आपको कंप्लीट अपने कंपनी का और जॉब का इन्फॉर्मेशन फिल करना होगा। वहीं अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर आपको अपना ऑक्यूपेशन सेलेक्ट करना है। इस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ से आप कौन सा काम करते हैं वो आप यहाँ पर फिल कर देंगे। एंड यहाँ पर आपको अपना एनुअल इनकम बताना है, साल में कितने पैसे कमाते हैं वो अमाउंट आप यहाँ पर भरेंगे एंड then check offer वाले ऑप्शन पे यहाँ पर क्लिक करेंगे। अभी नेक्स्ट पेज में यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमें एक लाख रुपए से लेके पैंतीस लाख रुपए तक का लोन का ऑफर दिया गया है।
आप जितने भी अमाउंट का लोन लेना चाहते हैं वो अमाउंट आप यहाँ पर भर सकते हैं। आपके केस में आपके हिसाब से जो भी आपका ऑफर होगा आपको यहाँ पर दिखाया जाएगा। नीचे आपको लोन का टाइप सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन दिए जाएंगे, term loan, flexi term loan and flexi hybrid loan. देखिए टर्म लोन का मतलब ये होता है कि यहाँ पर आपको एक लोन का लिमिट दे दिया जाता है। जैसे कि आपको दस हज़ार रुपये का लोन का लिमिट दिया गया तो आप उसमें से जितना पैसा चाहो निकाल सकते हो, then फिर उस पैसे को भर के फिर आप जब भी चाहो वो पैसा निकाल सकते हो, यानी बार बार आप लोन यहाँ से ले सकते हो। सेम टू सेम उसी तरीके से फ्लेक्सी टर्म लोन भी है, आप यहाँ से अमाउंट को दोबारा से भर के फिर दोबारा से ले सकते हो। एंड यहाँ पर जो फ्लेक्सी हाइब्रिड लोन है, आप अगर चाहते हो कि यहाँ पर प्रिंसिपल अमाउंट ना भरना, सिर्फ इंटरेस्ट भरना, तो यहाँ पर आप एक टाइम पीरियड सेलेक्ट करोगे और जितना दिन आप सेलेक्ट करोगे उतना दिन तक आप सिर्फ इंटरेस्ट भरोगे और उसके बाद आपको यहाँ पर लोन का प्रिंसिपल अमाउंट भरना होगा। तो यहाँ पर जिस भी टाइप का आप लोन लेना चाहते हो यहाँ से सेलेक्ट कर लोगे। एंड नीचे यहाँ पर आपको टाइम सेलेक्ट करना है, आप कितने महीनों के लिए लोन लेना चाहते हो। यहाँ पर आपको मैक्सिमम छियानवे महीनों तक का टाइम दिया जाता है, बट यहाँ पर बहत्तर महीनों का टाइम मेरे केस में दिया गया है। एंड आपने जो टाइम पीरियड सेलेक्ट किया और लोन टाइप सेलेक्ट किया है उस हिसाब से आपका क्या ईएमआई बैठता है आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। एंड मेरे केस में मुझे यहाँ पर चौदह परसेंट पर एनम का यहाँ पर इंटरेस्ट रेट मुझे लगाया जा रहा है। तो यहाँ पर इन सभी चीज़ों को एक बार आपको मैच करना है एंड नीचे आपको प्रोसीड बटन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पेज में आपसे केवाईसी करने के लिए बोला जाता है, तो आपको यहाँ पर डिजी लॉकर में साइन इन करके केवाईसी करना है। तो यहाँ पर आप get KYC using digi locker वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पेज में आपको डिजी लॉकर में साइन इन करने के लिए बोला जाएगा, तो आप चाहे तो मोबाइल नंबर या फिर आधार कार्ड का यूज करके साइन इन कर सकते हैं। मैं अपने केस में आधार कार्ड को सेलेक्ट करता हूँ। अभी यहाँ पर कंप्लीट आपको अपने आधार कार्ड का नंबर फिल करना है। Then नीचे आपको अपने डिजी लॉकर का सिक्योरिटी पिन यहाँ पर फिल करना है। अगर आपने पहले कभी डिजी लॉकर पर अकाउंट नहीं बनाया है तो साइन अप वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप डिजी लॉकर पे अकाउंट बना लेंगे। अगर आपको पासवर्ड याद नहीं है तो यहाँ पर फॉरगेट सिक्योरिटी पिन पे क्लिक करके आप पासवर्ड को फॉरगेट भी कर सकते हैं। तो डिजी लॉकर में साइन इन करने के लिए यहाँ पर साइन इन वाले बटन पे क्लिक करेंगे। अभी आपके आधार कार्ड से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पर फिल करके नीचे सबमिट बटन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पेज में यहाँ पर आपको कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए जाएंगे, तो यहाँ पर आपको सिंपली अलाउ वाले बटन पे क्लिक करना है। अभी नेक्स्ट पेज में यहाँ पर आपसे डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करने के लिए बोला जाएगा, तो यहाँ पर आप जिस भी डॉक्यूमेंट को देना चाहते हैं, आधार कार्ड, ड्राइवर लाइसेंस, उस डॉक्यूमेंट को आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपके आधार कार्ड से आपका फोटो एंड आपका कुछ डिटेल्स ऑटोमेटिक यहाँ पर डिटेक्ट कर लिया जाएगा, आपका एड्रेस वगैरह। यहाँ पर जो है आपको नीचे कंफर्म का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। अभी यहाँ पर आपको अपने बैंक अकाउंट को वेरीफाई करना है, यानी आपको अपने अकाउंट का ई मैंडेट करना है। यहाँ पर आप जो भी अकाउंट का डिटेल देंगे उसी अकाउंट से आपका जो महीने का किस्त है यानी ईएमआई है आपके लोन का, वो हर महीने ऑटोमेटिक काट लिया जाएगा। यहाँ पर नीचे आपको एक इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि यहाँ पर वेरिफिकेशन के लिए आपके अकाउंट में एक रुपये यहाँ पर क्रेडिट किए जाएंगे। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर आपको अपने अकाउंट का आईएफएससी कोड डालना है, यहाँ पर अकाउंट नंबर फिल करना है और नीचे आपको यहाँ पर प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक करना है। अभी नेक्स्ट पेज में यहाँ पर आपको अपने अकाउंट के साथ ई मैंडेट सेट करना होगा ताकि आपका जो लोन का ईएमआई है हर महीने ऑटोमेटिक आपके बैंक अकाउंट से कट जाए।
इसके लिए सबसे पहले आपको बैंक सेलेक्ट करना है, तो सेलेक्ट बैंक वाले ऑप्शन पे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ से आपका जो भी बैंक है, जैसे मेरा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है तो मैं यहाँ पर अपना बैंक सेलेक्ट कर लूँगा टाइप करके। उसके बाद नीचे यहाँ पर आपको एग्रीगेटर के अंदर वन मनी का ऑप्शन मिलेगा, इसे आप टिक कर लेंगे और उसके बाद आप प्रोसीड पे क्लिक कर लेंगे। अभी आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पर फिल करना है और नीचे प्रोसीड बटन पे क्लिक करना है। दोस्तों ओटीपी वेरीफाई करते ही यहाँ पर नेक्स्ट पेज में आपको बैंक अकाउंट का डिटेल्स देखने को मिल जाएगा। बेसिकली आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको एक टर्म्स एंड कंडीशन का बॉक्स दिखेगा, इस बॉक्स पर टिक करेंगे एंड अप्रूव वाले बटन पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करते ही आपका जो लोन का एप्लीकेशन है वो सक्सेसफुल सबमिट हो जाता है। आपका रेफरेंस नंबर जनरेट होकर आ जाता है। सामने आप रेफरेंस नंबर देख सकते हैं, इसे आप नोट डाउन करके रख लेंगे। अब बेसिकली आपका लोन का सारा प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। लास्ट आपको अपना ईमेल आईडी वेरीफाई करना है, तो नीचे आपको ईमेल आईडी वेरिफिकेशन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे एंड अपना ईमेल आईडी आप वेरीफाई कर लेंगे। इसके बाद आपका लोन का सारा प्रोसेस अप्लाई वगैरह, केवाईसी वगैरह कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पर आपको लास्ट में बजाज फिनसर्व की तरफ से आपको एक कॉल आएगा, जहाँ पर आपके वेरिफिकेशन किए जाएंगे, आपसे कुछ सवाल पूछे जाएंगे एंड उसके बाद आपका जो लोन का अमाउंट है आपके खाते में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। अगर आपने केवाईसी किया होगा तो यहाँ पर उसी वाले अकाउंट से आपका जो ईएमआई है वो कटने भी लगेगा। तो कुछ इस तरीके से आप बजाज फिनसर्व के साथ personal loan apply कर सकते हैं एंड उसे ले सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, इस पर कमेंट कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।